हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। माँ बनना हर महिला की ज़िंदगी का वो पड़ाव होता है जिससे उसे गुजरना ही पड़ता है। हालाँकि ये दौर मुश्किल भरा होता है, लेकिन उसके बाद ही एक महिला माँ बन पाती है और इसी राह में एक पड़ाव होता है जिसे बोलते हैं डिलीवरी। अब कुछ महिलाएँ सिजेरियन डिलीवरी के बजाय normal delivery चाहती हैं, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान कुछ गलतियाँ कर देती हैं, जिसकी वजह से normal delivery के अच्छे चांस होते हुए भी उनकी डिलीवरी सिजेरियन हो जाती है। वैसे तो ये पता लगा पाना कि आपके बच्चे की जो डिलीवरी है वो नॉर्मल होगी या फिर सिजेरियन इम्पॉसिबल है, लेकिन अगर आप कुछ खास बातों का ख्याल रखें तो अगर आपकी normal delivery के चांसेस अच्छे हैं तो उसमें भी कोई बाधा नहीं आएगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि प्रेगनेंसी के दौरान किन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए ताकि आपकी आखिरी दिनों में normal delivery हो सके। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। प्रेगनेंसी के बाद पेरेंटिंग से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई कार्ड में दिया गया है। तो चलिए बात करते हैं उन टॉपिक्स के बारे में जिनका आपको सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है। इनमें सबसे पहला है भोजन पर ध्यान देना। normal delivery के समय पर 2 से लेकर 400 ml तक की ब्लड की ज़रूरत पड़ जाती है। ऐसे में आपको वो भोजन खाना चाहिए जिससे आपको ताकत और पोषण ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। इसके अलावा प्रेगनेंसी में आपको आयरन और कैल्शियम की बहुत ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जितना भी हो सके आप ऐसे खाने खाएँ जिसमें आयरन और कैल्शियम की भरपूर मात्रा हो, क्योंकि डिलीवरी की प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें बहुत तकलीफ होती है। ऐसे में अगर आप वीक हैं या फिर आपके शरीर के अंदर खून की कमी है तब तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपको प्रेगनेंसी के दौरान ये ध्यान रखना होता है कि आपको क्या खाना चाहिए ताकि आपको डिलीवरी के समय कोई भी तकलीफ ना हो। दूसरा, आप अपने आप को हाइड्रेट रखें। अगर आप normal delivery चाहती हैं तो ऐसे में एक अच्छी और हेल्दी प्रेगनेंसी होना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए आपकी बॉडी में भरपूर मात्रा में पानी होना चाहिए, क्योंकि गर्भ के अंदर भी शिशु एक एमनियोटिक फ्लूइड की थैली में रहता है, जो कि इस तरीके का पानी ही होता है जिससे बच्चे को ऊर्जा मिलती है। ऐसे में अगर आपकी बॉडी के अंदर पानी की कमी होगी तो एमनियोटिक फ्लूइड की भी कमी हो जाएगी। इसलिए आपको प्रेगनेंसी के दौरान हर रोज 8 से लेकर 10 ग्लास तक पानी जरूर पीना चाहिए। तीसरा है तनाव से दूर रहें। प्रेगनेंसी के दौरान तनाव होना बहुत नॉर्मल सी बात है, क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर हार्मोनल चेंजेस होते रहते हैं और होंगे भी, लेकिन ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे आपके शरीर पर भी असर पड़ेगा और आपके होने वाले बच्चे पर भी असर पड़ेगा, उसमें भी कॉम्प्लिकेशंस आएंगी।
ऐसे में आपको बेवजह बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील हो रहा है तो आप डॉक्टर की हेल्प ले लें, ताकि आपको ये पता चल सके कि कहीं आपको डिप्रेशन की कोई शिकायत तो नहीं हो गई है। चौथा, ब्लड प्रेशर पर ध्यान दें। Pregnancy के दौरान अगर आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं है तो ये आपके लिए परेशानियां खड़ी कर सकता है। ब्लड प्रेशर में उतार चढ़ाव की वजह से सिर्फ माँ को ही तकलीफ नहीं होती, बल्कि बच्चे को भी होती है। साथ ही साथ बच्चे की डेवलपमेंट पर भी असर पड़ता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा है या फिर कम है, ऐसे में बच्चे का वजन भी कम या ज़्यादा हो सकता है। इसलिए अच्छा ये है कि अगर आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर को बता दें, ताकि वो Pregnancy के दौरान आपके ब्लड प्रेशर पर नज़र रख सके। साथ ही साथ Pregnancy के दौरान हाई ब्लड प्रेशर की वजह से प्री एक्लेम्पसिया जैसी बीमारी होने की भी संभावनाएं बढ़ जाती हैं, जो कि Pregnancy में normal delivery के लिए ठीक नहीं होता है। पांचवा, ज़्यादा वजन न बढ़ने दें। वैसे तो Pregnancy के दौरान वजन बढ़ता ही है, लेकिन आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप ओवरवेट ना हो जाएं, क्योंकि जैसे जैसे आप ओवरवेट होते जाते हैं उतना ही आपकी normal delivery के चांसेस भी कम होने लगते हैं। इसलिए कोशिश ये करें कि delivery के दौरान आपका वजन बहुत ज़्यादा ना बढ़ जाए। इसके अलावा Pregnancy के दौरान कई महिलाओं को बहुत आलस आता है, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि आप आराम ही करते रहें, बल्कि आप घर का थोड़ा-थोड़ा काम करते रहें। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप जो काम करते हैं, घर के नॉर्मल काम जो होते हैं वो काम आप कर सकते हैं, जैसे कि पैदल चलना, टहलना, ये बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा अगर आप योग और व्यायाम कर सकते हैं तो वो भी आपको करना चाहिए। अगर आप Pregnancy से पहले एक्सरसाइज करती रही हैं तो आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए, लेकिन कोई भी एक्सरसाइज करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कर लें, क्योंकि वो जानते हैं कि आपकी Pregnancy की कंडीशन क्या है। उम्मीद है अब आप इन बातों को मानेंगे और आपकी normal delivery ही होगी। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अब अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।